तो दोस्तों इस वीडियो में आपको एक ऐसी सेटिंग दिखाने वाला होगी, वो सेटिंग अगर आप अपने गूगल में करोगे, तो यहाँ पी जो गंदी चीज़े होते हैं, जो आपके बच्चे यहाँ पे सर्च कर रहे होगे होते, तो वहाँ पे अगर वो सर्च करने ज फोटो जो है उदर सर्च करते होंगे और उनको आपको रोकना है ठीक है इसलिए वो जो ब्राउजर इस्तेमाल करते कोई भी ब्राउजर हो या फिर यामाई का ब्राउजर हो या फिर क्रोम हो तो यह क्रोम ब्राउजर में मैं आपको यहां पर डेमो करके दिखाने वालो तो पर हमारा Chrome browser है ठीक है यहाँ पर Google है तो आपको मैं यहाँ पर सर्च करके दिखाने वालो सबसे पहले मैंने कोई भी setting नहीं किये है तो मैं यहाँ पर पॉर्ण जो फोटो होते हैं ठीक है इनको मैं यहाँ पर सर्च करकर दिखाने वालो तो पॉर्ण फोटो इस प्रकार से हम स ठीक है तो आपको इनको ब्लॉक करना है तो कैसे कर सकते हो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर Google खोल लेना है यह Google.com जो है यहाँ एड्रेस बार में आप Google.com इस प्रकार से करोगे और यहाँ पर Google में नीचे एक सेटिंग का ओप्शन होता है ठीक है यहाँ पर सेटिंग अभी कुछ वीवर्स ऐसे है कि वो क्या करेंगे यहाँ पर थ्री डॉट में जाएंगे और नीचे आएंगे सेटिंग में ऐसा नहीं करना है यह जो Google का होम पेज है इस पर यानि ब्रावजर में ही यह जो Google है इसमें आपको सेटिंग में चले जाना है और यहाँ पर सेटिं इस प्रकार से एक option होता है यहाँ पर बाइडिफॉर्ट से ये show split result इस प्रकार से होता है तो आपको hide split result पे click करना है यह वाली एक सेटिंग करनी है और यहाँ पर वीडियो जो है ठीक है यहाँ पर by default से autoplay preview on Wi-Fi and mobile network इस प्रकार से होता है तो इसको आपको हटा करना है do not autoplay पर क्लिक करना है तो दो सेटिंग आपको करनी है सेब सर्च फिल्टर में हाइड एकस्पेट रिजर्ट पर क्लिक करना है और वीडियो में डू नॉट डिस्प्ले डू नॉट आटो प्ले और नीचे आना है आपको यहाँ पर एक सेव का आप्शन मिलेगा तो आपको खाली इस सेव पर क्लिक करना है तो यहाँ पर देखें यहाँ पर प्रेफरेंस यहाँ पर सेव हो चुकी है अब यहाँ पर हम फिर से पॉर्न फोटो को अगर सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कैसा रिजर्ट यहाँ पर आ रहा है यानि कि पहले पर यहाँ पर कुछ रिजर्ट दिखा रहा था लेकिन अब यहाँ पर कोई भी रिजर्ट नहीं दिखाएगा यानि कि कोई भी पॉर्न हो या फिर ट्रिपल एक्स वीडियोज हो अगर आपके बच्चे यहाँ पर सर्च करेंगे तो उनको यहाँ पर यहाँ पर सर्च नहीं होने वाला है, ब्लॉक हो जाएगा ठीके, खाली वो सेटिंग में जाकर फिर से अगर सेटिंग चेंज करते तो रिजर्ट आ सकता है, लेकिन उनको यह पता नहीं होना चाहिए उनको ये पता नहीं करना है तो इस प्रकार से आप दोस्तों इस प्रकार से ये जो setting है खाली आपको क्या करना है setting में जाना है Google के Google के setting में जाते हैं तो यहाँ पे search setting होती है और यहाँ पे hide expect result और videos को do not autoplay पे click किजे आपको आपके बच्चे यहाँ पे आगे से कभी भी दोस्तों यहाँ पे कभी भी porn photo जो होते है ठीक है इसको search नहीं करेंगे तो दोस्तों इस प्रकार के और technical की वीडियो देखने के लिए आये जो वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो के नीचे जो लाल सब्सक्राइब का ब